नमः संस्कृताय। भवतां सर्वेषां छात्राणां हार्दिकं स्वागतं वंदनम अभिनंदनम। रत्नाकराधौत्पदां हिमालय किरीटिनीं ब्रह्मराजर्षि रत्नाढ्यां वंदे भारत मातरम। सभी छात्रों का हमारे स्टडी कैपिटल चैनल में स्वागत है। जैसा कि आप सभी जानते हैं, स्टडी कैपिटल के अंतर्गत सभी विषयों की तैयारी कराई जाती है। उसी सभी विषयों के अंतर्गत हम आपके लिए लेकर आए हैं CUET PG 2024 का एमए संस्कृत बैच। सभी विषयों के अंतर्गत एमए संस्कृत की जो तैयारी है CUET 2024 के लिए, वह कोर्स हम आपके सामने लाकर उपस्थित हुए हैं और आप सभी के लिए आशा करते हैं कि आप सभी इससे जुड़कर लाभान्वित होंगे। तो अगर आप सभी लोग हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो आप सभी लोग सब्सक्राइब कर लीजिए और CUET से जुड़ी किसी भी जानकारी के लिए आप हमारे चैनल पर विजिट कर सकते हैं। तो आइए आज के सेशन की शुरुआत करते हैं। आप सभी के मैं पहले आप सभी को बता दूं कि इस वीडियो में एमए संस्कृत की तैयारी के अंतर्गत क्या-क्या सिलेबस है, सबसे पहले हम उस पर चर्चा करेंगे। और एमए संस्कृत की तैयारी करने के लिए CUET 2024 में PG Courses के अंतर्गत एमए संस्कृत यानी LAQP 03 इसका इस वर्ष कोड था, उसकी तैयारी के लिए आप सभी को कैसी स्ट्रेटजी रखनी होगी, किस प्रकार के विषयों का अध्ययन करना है, किस प्रकार के अंतर, किस किस प्रकार के तरीकों का आपको प्रयोग करके अपनी तैयारी को और अच्छा बनाना है। तो इसलिए आप सभी लोग के साथ आगे बढ़ाते हैं आज के सेशन को। देखिए, श्री गणेशाय नमः, श्री सरस्वती नमः, ओम हयग्रीवाय नमः। आज के सेशन के आगे बढ़ाते हुए सबसे पहले माँ सरस्वती की वंदना और उसके बारे में आप सभी को एमए संस्कृत से रिलेटेड सभी जानकारियां हम देने का प्रयास करेंगे। तो सबसे पहले माँ सरस्वती को प्रणाम करते हैं। ओम शुक्लाम ब्रह्म विचार सार परमाम आद्याम जगत व्यापिनीम वीणा पुस्तक धारणीम भयदाम जाड्यांधकारापहाम हस्ते स्फाटिक मालिकाम विदधतीम पद्मासने संस्थिताम वंदे ताम परमेश्वरीम भगवतीम बुद्धिप्रदाम शारदाम। शुक्लाम ब्रह्म विचार सार परमाम, माँ सरस्वती की वंदना के लिए यह जो श्लोक है इसकी आपको आपके सामने हम अर्थ को उपस्थित कर रहे हैं। शुक्लाम, माँ सरस्वती की प्रशंसा में कवियों ने, लेखकों ने यह लिखा है कि शुक्लाम जो श्वेत रूप वाली हैं, शुक्लाम यानी जो धवल श्वेत रूप वाली हैं और श्वेत वस्त्रों को धारण करने वाली हैं। शुक्लाम ब्रह्म विचार सार परमाम, ब्रह्म विचार सार यानी जो ब्रह्म का विचार है उसका वह सार है। ब्रह्म विचार का अर्थात कि इसका एक दूसरा अर्थ ये भी है कि ब्रह्मांड में उठने वा, उठने वाले जितने भी विचार हैं उन सभी का सार कौन है? माँ सरस्वती है। माँ सरस्वती से ही सभी विचार निष्पादित होते हैं। आद्याम जगत व्यापिनीम, आद्याम, आद्याम क्यों कहा गया? क्योंकि माँ सरस्वती आदि है, आदि स्वरूपा है। जब कोई नहीं था तब माँ सरस्वती का अस्तित्व जो वह है वह हमेशा आदि स्वरूप है, यानी अस्तित्व जिसका शुरुआत से ही है, ऐसी आद्याम।
और जगत व्यापनीम, संपूर्ण जगत में व्याप्त है, हर जीव के अंदर माँ सरस्वती व्याप्त हैं। और वीणा पुस्तक धारणीम अभयदाम, माँ सरस्वती के लिए कहा जा रहा है क्या इनके हाथों में, यानी क्या इसके हाथों में धारण है, इनके हाथों में वीणा पुस्तक धारणीम, वीणा और पुस्तक को धारण करने वाली हैं। अभयदाम, अभयदाम एक शब्द हुआ है अभयदा, अभयदा मीन्स, अभय मीन्स निडर और दा मतलब प्रदान करने वाली। तो अभयदाम यानी जो छात्र को, विद्यार्थी को निडरता प्रदान करने वाली हैं, ऐसी माँ सरस्वती। अभयदाम जाड्यांधकारापहाम, हृदय के अंधकार को, मानस के अंधकार को वह जाड्यांधकारापहाम यानी अंधकार को मिटाने वाली हैं। हस्ते स्फाटिक मालिकाम विदधतीम और पद्मासने संस्थिताम, और हाथ में, अगले हाथ में स्फटिक की माला को भी धारण, धारण करने वाली हैं। विदधतीम और पद्मासने संस्थिताम, और पद्मासन में स्थित होने वाली यानी पद्मासन में बैठने वाली हैं। वंदे ताम परमेश्वरीम भगवतीम, ऐसी माँ सरस्वती को हम वंदन करते हैं, अभिवंदन करते हैं। बुद्धि प्रदाम शारदाम, हे माँ सरस्वती हमें बुद्धि प्रदान कीजिए क्योंकि आप विद्या की अधिष्ठात्री देवी हैं। तो इस प्रकार से कवियों ने माँ सरस्वती का वंदन किया है और इस प्रकार से हम सभी ने माँ सरस्वती का वंदन किया। आगे एक संस्कृत गीत के माध्यम से हम आगे बढ़ना चाहेंगे। तो जिन छात्रों के मन में भी ये बात है कि संस्कृत बहुत कठिन भाषा है, बहुत कठिन विषय है, और वो ऐसा अगर मन में उनकी धारणा उन्होंने बना ली है और ऐसी धारणा की वजह से वो संस्कृत से दूर हो रहे हैं या उन्हें संस्कृत एक भाषा बहुत कठिन विषय लगता है, तो वो ये बात अपने मस्तिष्क से हमेशा के लिए निकाल दीजिए, क्योंकि संस्कृत भाषा के लिए कहा गया है नैव क्लिष्टा न च कठिना। संस्कृत बहुत ही सरलतम भाषा है और उसको और सरलतम भाषा हम उसको आपके लिए बनाएंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। संस्कृत के लिए कहा गया है एक गीत के माध्यम से, नैव क्लिष्टा न च कठिना। यह गीत वसंत गाडगिल आचार्य ने लिखा है। इसको अपन लोग आगे बढ़ते हैं पढ़ते हुए। सरस सुबोधा विश्व मनोज्ञा ललिता हृदया रमणीया, सरस सुबोधा विश्व मनोज्ञा ललिता हृदया रमणीया, अमृतवाणी संस्कृत भाषा नैव क्लिष्टा न च कठिना। यानी सरस सुबोधा, यह सुरस है। सब संस्कृत वाणी कैसी है? सुरस है। सुरस यानी रसयुक्त है। सुबोधा, बोध यानी ज्ञान कराने वाली। सुबोधा यानी सामान्य प्रकार से भी आप इसको बोध कर सकते हैं। विश्व मनोज्ञा, सारे विश्व को मोहित करने वाली है। ललिता हृदय रमणीया, ललित और हृदय रमणीय यानी आपके हृदय को, आपके हृदय में रमण करके यह आपको आह्लादित करने वाली है। अमृतवाणी संस्कृत भाषा, संस्कृत भाषा अमृतवाणी है। और नैव क्लिष्टा न च कठिना, न एव क्लिष्टा, यह कभी भी कठिन हो ही नहीं सकती। नैव क्लिष्टा न च कठिना, और कठिन भी नहीं है।
कवि कोकिल वाल्मीकि विरचिता रामायण रमणीय कथा। कवि कोकिल वाल्मीकि विरचिता, कवि कोकिल किसके लिए कहा गया है? वाल्मीकि जी के लिए। रामायण रमणीय कथा महाकवि वाल्मीकि जी के द्वारा लिखा हुआ ग्रंथ है रामायण, जिसे आदि काव्य भी कहा जाता है। तो कवि कोकिल वाल्मीकि विरचिता रामायण रमणीय कथा अतीव सरला मधुर मंजुला नैव क्लिष्टा न च कठिना। अतीव सरला मधुर मंजुला नैव क्लिष्टा न च कठिना। यह संस्कृत भाषा अतीव सरला है, मधुर मंजुला है और नैव क्लिष्टा न च कठिना, यह ना तो क्लिष्ट है और ना ही कठिन है। व्यास विरचिता गणेश लिखिता महाभारत पुण्य कथा। पहले पद्य में आदि कवि वाल्मीकि जी के द्वारा रचित रामायण का उल्लेख किया गया और द्वितीय पद्य में व्यास विरचिता गणेश लिखिता महामुनि कृष्ण द्वैपायन वेद व्यास जी के द्वारा लिखित रचित और गणेश जी के द्वारा लिखित यह महाभारत पुण्य कथा है। किस भाषा में? संस्कृत भाषा में। कौरव पांडव संगर मथिता नैव क्लिष्टा न च कठिना। और कौरव और पांडवों का जिसमें विवेचन है, उनके पूरे युद्ध की वर्णन है, कथा है, ऐसे महाभारत की जो भाषा है वह संस्कृत भाषा नैव क्लिष्टा न च कठिना, वह क्लिष्ट नहीं है और कठिन नहीं है। कुरुक्षेत्र समरांगण गीता विश्ववंदिता भगवत गीता अमृत मधुरा कर्म प्रदीपा नैव क्लिष्टा न च कठिना। तीसरे पद में कहते हैं कि कुरुक्षेत्र समरांगण गीता, भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन के उत्साह को बढ़ाने के लिए, अर्जुन को ज्ञान देने के लिए कुरुक्षेत्र में गीता का वाचन किया, जो कि विश्ववंदिता, विश्व में वंदित है, संपूर्ण विश्व में वंदनीय है। और भगवत गीता अमृत मधुरा, जिसकी अमृतवाणी है वह मधुर है, कर्म प्रदीपा, और हम कर्म का प्रदीपन कराने वाली, कर्म हमको कर्म करना सिखाने वाली है, और नैव क्लिष्टा न च कठिना। तो ऐसी संस्कृत भाषा क्लिष्ट नहीं है और कठिन नहीं है। बढ़ते हैं आगे, चतुर्थ पद्य में कहते हैं कवि कुल गुरु नव रसोन्मेषजा। कवि कुल गुरु कौन? कालिदास। प्रथम पद्य में बताया गया वाल्मीकि जी के लिए और द्वितीय पद्य में बताया गया व्यास जी की द्वारा रचित महाभारत के लिए और तृतीय पद्य में श्री कृष्ण जी के द्वारा कही श्रीमद् भगवत गीता के लिए और चतुर्थ पद्य में कहा जा रहा है महाकवि कालिदास जी के ग्रंथों के लिए। कवि कुल गुरु नवरसोन्मेषजा ऋतु रघु कुमार कविता। कवि कुल गुरु कौन? कालिदास जी। नवरसोन्मेषजा, जिन्होंने नवरसयुक्त महाकाव्य लिखे, नाट्य काव्य लिखे। कैसे काव्य? ऋतु रघु कुमार कविता। ऋतु यानी ऋतु से ऋतु संहार, और रघु यानी रघुवंश महाकाव्यम, और कुमार यानी कुमार संभवम। यहाँ पर तीन ग्रंथों का संकेत किया गया है संक्षेप में। और विक्रम शाकुंतल मालविका नैव क्लिष्टा न च कठिना।
विक्रम शाकुंतल मालविका, विक्रम शाकुंतल कौन? विक्रम यानी विक्रमोर्वशीयम महाकाव्यम, शाकुंतल यानी अभिज्ञान शाकुंतल महाकाव्यम, मालविका यानी मालविकाग्निमित्रम महाकाव्यम। कालिदास जी के ग्रंथों का यहाँ पर वर्णन किया गया है। नैव क्लिष्टा न च कठिना, इन सभी ग्रंथों को निष्पादित करने वाली जो भाषा संस्कृत है वह नैव क्लिष्टा न च कठिना, बिल्कुल भी क्लिष्ट नहीं है, बिल्कुल भी कठिन नहीं है। तो इसलिए संस्कृत भाषा को कठिन जानकर हतोत्साहित होना आप छोड़ दीजिए और पूर्ण उत्साह के साथ CUET 2024 में विश्वविद्यालय में आपका पढ़ने का जो सपना है उसको साकार बनाने के लिए आप सभी लोग तैयारी में लग जाइए और आगे बढ़िए। चलिए आज के सेशन को आगे बढ़ाते हैं। तो सबसे पहले हम नजर डालेंगे syllabus for Sanskrit LAQP 03, यानी कि CUET 2024 बैच के अंतर्गत syllabus for Sanskrit LAQP 03, जिसको हम MA Sanskrit भी कहते हैं। इसके सबसे पहले हम पाठ्यक्रम को जानेंगे क्रमशः के कि इस MA Sanskrit के अंतर्गत आपको किन किन पाठ्यक्रमों की तैयारी करनी है, किस किस विषयों को आपको मजबूत करना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर पाठ्यक्रम दिया गया है, आप सभी लोग देख पा रहे होंगे, सभी लोगों को क्लियर है। चलिए देखिए, सबसे पहले संस्कृत के पाठ्यक्रम में रखा गया है घटकम एक, यानी यूनिट वन। आप सभी को बता दूं कि MA Sanskrit का जो पाठ्यक्रम है वह चार भागों में विभाजित है, घटक एक, घटक दो, घटक तीन और घटक चार। तो सबसे पहले बात करेंगे यूनिट वन यानी घटक वन की, संस्कृत साहित्य इतिहासा, संस्कृत साहित्य का इतिहास। संस्कृत साहित्य के इतिहास के अंतर्गत क्या क्या? वैदिक संहिता। सभी लोग ध्यान से देखिए, वैदिक संहिता पहला है वैदिक संहिता। इसके अंतर्गत आपको क्या क्या पढ़ाया जाएगा? वैदिक संहिता के अंतर्गत चारों वेदों का वर्णन, वैदिक संहिता के अंतर्गत चारों वेद और उन्हीं के ब्राह्मण ग्रंथ, उन्हीं वेदों के आरण्य ग्रंथ और उपनिषद आदि। जो प्रमुख दस उपनिषद हैं वह दस उपनिषद आपको पढ़ाए जाएंगे। उसके आगे बढ़ते हैं, वेदांगानी, जो षड मुख्य वेदांग हैं उनको यहाँ पर पढ़ाया जाएगा।
उसके बाद हम देखेंगे दर्शनानी। दर्शनानी यानी जो कि मुख्य दर्शन बताए गए हैं, छह मुख्य आस्तिक दर्शन और तीन मुख्य नास्तिक दर्शन, ऐसे सभी नौ दर्शनों को हम पढ़ेंगे। उसके बाद है रामायणम आदि काव्य, रामायणम इति कथ्यते आदि काव्यम। तो आदि काव्य जो रामायण है उसको हम पढ़ेंगे। और महाभारत, महाभारत यानी जिसका नाम है जय संहिता, अपर नाम हम आपको बता रहे हैं यहाँ पर, यानी कि जिनको इन दो नामों के अलावा भी अन्य नामों से जाना जाता है। उसके बाद है पुराणानी। तो पुराणानी यानी अष्टादश पुराणानी, सभी अठारह पुराणों को यहाँ पर हम जानेंगे एमए संस्कृत के सिलेबस के अंतर्गत। अठारह पुराणों में श्रीमद् भागवत पुराण आदि, अनापलिंग कुशकानि पुराणानि प्रचक्षते, मभ्यम मद्वयम भद्वयम चैवा, जितने भी अठारह पुराण हैं उसके बारे में डिटेल्स में आगे बढ़ेंगे, तो उन सभी अठारह पुराणों को हम इसमें जानेंगे। तो ये हमारा जितना भी सिलेबस था यह था प्रथम यूनिट का, यानी पहले घटक का। तो पहले घटक में पढ़ने वाले हम वैदिक संहिता, ब्राह्मण ग्रंथ, आरण्य ग्रंथ, उपनिषदः, वेदांगानि, दर्शनानि, रामायणम, महाभारतम और पुराणानि। तो पहले यूनिट में ये सभी विषय आपको पढ़ाए जाएंगे। और इसके अंतर्गत कवयः तेषां कृत्यश्च, कवयः यानी सभी कवियों का परिचय, और सभी कवियों के परिचय के अलावा कवयः तेषां कृत्यश्च और उन सभी कवियों की कृतियां, यानी कि कवियों के साथ साथ उन्होंने जो भी काव्य लिखे, महाकाव्य लिखे, उनके बारे में भी बताया जाएगा। जिसमें से कौन कौन प्रमुख हैं, मुख्य हैं। भाषा, एक महाकवि हैं भास, जिनकी रचनाएं हैं स्वप्नवासवदत्तम, जिसकी जिनकी प्रमुख रचनाएं हैं स्वप्नवासवदत्तम, प्रतिज्ञा योगांध्रम इत्यादि। उनकी बहुत सारी मुख्य मुख्य रचनाएं हैं। तो ऐसे कवि महाकवि भास के बारे में हम जानेंगे। दूसरे कवि हैं अश्वघोष। अश्वघोष जी के द्वारा लिखी गए लिखा गया ग्रंथ है बुद्ध चरितम। मुख्य ग्रंथ इनका बुद्ध चरितम है और इनके अन्य आदि कृतियों के बारे में भी पढ़ेंगे। कालिदास जी के बहुत सारे मुख्य मुख्य ग्रंथ हैं जिनके बारे में हम इसमें पढ़ेंगे कि और रघुवंशम, अभिज्ञान शाकुंतलम, विक्रमोर्वशीयम, मालविकाग्निमित्रम इत्यादि। उसके बाद अगले कवि हैं भारवी। भारवी जी का है किरातार्जुनीयम और उनके अन्य मुख्य आदि ग्रंथ भी हम इसमें जानेंगे। अगले महाकवि हैं भट्टी। अगले महाकवि हैं भट्टी, जिनका जो काव्य है वह रावण वधम है, उसके बारे में भी हम लोग पढ़ेंगे।
अगले महाकवि हैं शूद्रक। शूद्रक जी का मृच्छकटिकम एक मुख्य महाकाव्य प्रकरण ग्रंथ है, इसके इन, इसके बारे में पढ़ेंगे और इनकी अन्य कृतियों को पढ़ेंगे। अगले महाकवि हैं भवभूति। भवभूति जी का उत्तर रामचरितम एक प्रमुख ग्रंथ है, उसके बारे में पढ़ेंगे और उसके अलावा उनकी अन्य कृतियों के भी अपन लोग पढ़ेंगे। उसके बाद है सुबंधु। सुबंधु जी का एक ग्रंथ है वासवदत्ता। सुबंधु जी का ग्रंथ है वासवदत्ता, उसके बारे में पढ़ेंगे। अगले कवि हैं बाणभट्ट। बाणभट्ट जी की कादम्बरी पढ़ेंगे और उनके अन्य ग्रंथों को भी पढ़ेंगे। अगले हैं दंडी। दंडी के प्रमुख काव्यों में एक दश कुमार चरितम प्रमुख काव्य है, उसको पढ़ेंगे। श्रीहर्ष, श्रीहर्ष महाकवि के नैषधीय चरितम को पढ़ेंगे और उनके अन्य काव्यों को भी पढ़ेंगे। अगले कवि हैं कल्हड़। कल्हड़ की हम राजतरंगिणी जो पुस्तक है उसके बारे में जानेंगे और उनकी अन्य ग्रंथों को भी जानेंगे। तो आप सभी लोग देख पा रहे हैं कि प्रथम घटक यानी पहले यूनिट में ये कुछ मुख्य कवि हैं, इनके बारे में आपको जानना है, पढ़ना है और इनकी अन्य कृतियों को भी आपको जानना है और पढ़ना है। चलिए बढ़ते हैं हम अगले यूनिट की ओर, यानी दूसरे यूनिट की ओर, कि आप कि आपको दूसरे यूनिट में और क्या-क्या पढ़ना है। तो पहले यूनिट को एक बार फिर से आपको रिवीजन करा दें। पहले यूनिट में वैदिक संहिता, संस्कृत साहित्य इतिहास, वैदिक संहिता और आरण्य ग्रंथ, ब्राह्मण्य ग्रंथ और उपनिषद आदि, वेदांगानी, दर्शनानि, श्रीमद् रामायणम और महाभारतम आदि ग्रंथ पढ़ने को प्राप्त होंगे। चलिए अब बढ़ते हैं दूसरे यूनिट की ओर। दूसरे यूनिट में है घटक दो, यूनिट दो, संस्कृत व्याकरणम। अब यहाँ पर बात आ जाएगी व्याकरण को, जिससे कि सभी छात्र बहुत डरते हैं। क्यों? क्योंकि सभी को कोई विषय कठिन लगे अथवा ना लगे, व्याकरण सबको बहुत कठिन लगता है। चलिए आप देखेंगे कि व्याकरण में क्या-क्या है। सबसे पहले शब्द रूपाणी, सबसे पहले शब्द रूपाणी, तो राम आदि और लतादि वृक्षादि, रामादि लतादि वृक्षादि जितने भी ये शब्द रूप हैं आदि आदि, इनके बारे में जानेंगे। उसके बाद है धातु रूपाणी। कई संस्कृत में धातुएं होती हैं, पट धातु, गम धातु और क्री धातु, ऐसी अन्य अन्य धातुएं होती हैं, उनके बारे में हम जानेंगे। तो धातु प्रकरणम में पठ आदि धातुओं को जानेंगे। अगला है संधि। संधि में स्वर संधि, व्यंजन संधि, विसर्ग संधि यानी अच संधि, हल संधि और विसर्ग आदि संधियों को भी जानेंगे। तो संधि प्रकरणम में स्वरादि स्वरादि संधियों को जानेंगे, स्वरादि व्यंजन आदि और विसर्ग संधि आदि को जानेंगे। उसके बाद है समास। समास में अव्ययीभाव समास, कर्मधारय समास और जितने भी अन्य समास हैं उन सभी को जानेंगे। उसके बाद है कारकाणी। कारक में कर्ता कारक, कर्म कारक, करण कारक, संप्रदान कारक, अपादान कारक, ये आदि छह जितने कारक हैं उन सभी को जानेंगे। उसके बाद है स्त्री प्रत्यय। स्त्री प्रत्यय में टाप प्रत्यय है और जो स्त्री प्रत्यय में गीप, गीस, गीन और चाप, टाप, डाप, जो ये आदि सभी स्त्री प्रत्यय हैं उन सभी को जानेंगे। उसके बाद है कृदंताः तद्धिताः, कृदंताः और तद्धिताः, तो कृदंत आदि प्रत्ययों को और तद्धित आदि प्रत्ययों को भी जानेंगे। ये हुआ यूनिट दो यानी कि घटक दो का पाठ्यक्रम। एक बार सभी लोग रिवीजन कर लीजिए। शब्द रूपाणी यानी राम, लता आदि, वृक्ष आदि जितने भी शब्द रूप होते हैं उनके बारे में जानेंगे। धातु रूपाणी यानी पठ आदि, भू आदि धातुओं के बारे में जानेंगे। संधि, संधि यानी स्वर संधि, व्यंजन संधि, विसर्ग संधियों के बारे में भी जानेंगे। समास, समास यानी अव्ययीभाव कर्मधारय और संस्कृत में जितने भी मुख्य समास उनको जानेंगे। स्त्री प्रत्यय, स्त्री प्रत्ययों को जानेंगे, कारकों को भी जानेंगे और कृदंताः तद्धिताश्च और कृदंत और तद्धित को भी जानेंगे। तो ये हुआ मुख्य यूनिट दो का पाठ्यक्रम। तो ऐसा नहीं है कि आप किसी भी विषय को अगर कठिन समझ लें तो वह आपके लिए कठिन हो जाएगा। अगर आप उसमें अपना समय देंगे तो वही विषय आपके लिए पूरा सरल हो जाएगा। तो यूनिट वन और यूनिट टू का ये पाठ्यक्रम था। इसके बाद देखते हैं यूनिट थ्री। यूनिट थ्री में है संस्कृत काव्य शास्त्रम छंद शास्त्रश्च। संस्कृत के जितने काव्य शास्त्रीय ग्रंथ हैं और छंद शास्त्रीय ग्रंथ हैं उनके बारे में यहाँ पर हम लोग जानेंगे, जिसमें सबसे पहले है आलंक आलंक आलंकारिका। आलंकारिका हमें भरतः, भामह, दंडी, वामनः, आनंदवर्धनः, कुंतकः, मम्मटः, क्षेमेन्द्रः, विश्वनाथः प्रसिद्धाः अलंकाराः और प्रसिद्धानि छंदांसि नाट्यतत्त्वं रसनिष्पत्तिः। अब यहाँ पर कई आचार्यों के नाम दिए गए हैं जो कि जिन्होंने अलंकारवादी और रसवाद को आगे बढ़ाया है। तो इसमें से जो आचार्य हैं वह कुछ रसवादी हैं, कुछ अलंकारवादी हैं और इन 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 सभी आचार्यों की काव्य के लिए नाट्यशास्त्र के अनुसार अलग अलग परिभाषाएं हैं। तो हम यहाँ पर इस आलंकारिक ग्रंथों के क्रम में भरत, भामह, दंडी, वामन, आनंद वर्धना और कुंतक, मम्मट, क्षेमेंद्र, विश्वनाथ आदि आदि आचार्यों के विषय वस्तु को पूर्ण रूप से जानेंगे। प्रसिद्धाः अलंकाराः और प्रसिद्ध अलंकारों को जानेंगे। प्रसिद्धानि छंदांसि नाट्य तत्वम रस निष्पत्ति और प्रसिद्ध छंदों को भी जानेंगे, जैसे बसंत तिलका, मालिनी, स्रग्धरा, शार्दूल विक्रीडित, जितने भी मुख्य मुख्य छंद हैं उनको भी यहाँ पर जानेंगे। नाट्य तत्व रस निष्पत्ति आदि भी जानेंगे। और इसी प्रकार यूनिट फोर यानी घटक चार में है संस्कृत साहित्य ग्रंथाः। सभी संस्कृत के यहाँ पर साहित्य ग्रंथ रखे गए हैं यूनिट चार में, जिसमें सबसे पहले है कालिदास जी का अभिज्ञान शाकुंतलम। यह अभिज्ञान शाकुंतलम जो ग्रंथ है यह बहुत ही पाठ्यक्रम के दृष्टि से महत्वपूर्ण ग्रंथ है, इसको भी हम जानेंगे, जिसमें महाराज दुष्यंत इसके नायक होते हैं और रानी शकुंतला इसकी नायिका होती हैं। और इसके इनकी जो पूरा श्रृंगारस प्रधान यह महाकाव्य है, इसके बारे में यहाँ पर पूरे डिटेल में अभिज्ञान शाकुंतलम को आपको पढ़ना पड़ेगा। उसके बाद है महाकवि कालिदास जी का ही दूसरा ग्रंथ मेघदूतम, जिसमें एक हेममाली नाम का यक्ष नायक है और विशालाक्षी नाम की जो यक्षिणी है वह उसकी नायिका है। तो उन दोनों की जो विरह गाथा है वह मेघदूतम में आपको जानने को मिलेगी। उसके बाद है श्रीमद् भगवद गीता। भगवान श्री कृष्ण जी के द्वारा जो कथित है श्रीमद् भगवद गीता, उसको जानेंगे। उसके अलग अलग अध्यायों से प्रश्न बनते हैं। सांख्य योग नामक जितने भी जो अध्याय है वह महत्वपूर्ण है, किंतु उसमें से पूरे अठारह अध्याय हैं, उनके मुख्य मुख्य अध्यायों के केंद्र बिंदुओं का हम दर्शन पाठन करेंगे, उसमें क्या क्या मुख्य हो सकता है। अभिज्ञान शाकुंतलम, मेघदूतम, श्रीमद् भगवद गीता। उसके बाद है भर्तृहरि कृतम नीति शतकम। तो कवि भर्तृहरि जी के द्वारा जो लिखित नीति शतकम है उसके बारे में हम पढ़ेंगे, जिसमें सौ श्लोक हैं और सभी श्लोक नीति श्लोकाः, जो इतने सभी श्लोक हैं वह नीति श्लोक हैं। उसके बाद नारायण पंडितस्य यानी नारायण पंडित जी की हितोपदेश पुस्तक के बारे में पढ़ेंगे, जो इस पाठ्यक्रम में बहुत महत्वपूर्ण है। तो इस प्रकार से यह जो सिलेबस था यह चौथे यूनिट यानी चतुर्थ घटक का था। तो इस प्रकार से आपने एमए संस्कृत के सभी यानी एक से लेकर चार तक सभी पाठ्यक्रम को जाना। तो आप अब आप पाठ्यक्रम को देखकर ही समझ गए होंगे कि आपकी आपको किस विषय में ज़्यादा प्रयास करना है और किस घटक में कम प्रयास करना है। तो बहुत छात्र ऐसे होते हैं जिनका वेदांग और वेद में बहुत अच्छी रुचि होती है, पकड़ होती है, किंतु उनका व्याकरण शास्त्र कमजोर होता है। किसी किसी छात्र का बहुत साहित्य कमजोर होता है। तो अलग-अलग छात्र के किसी एक विशेष रुचि होने के कारण किसी एक विषय में उसके अन्य विषय उतने अच्छे से नहीं कंप्लीट हो पाते हैं। लेकिन आप इस तैयारी से जुड़कर अपने सभी यूनिट्स को, अपने सभी विषयों को बहुत प्रकार से मजबूत बना सकते हैं। चलिए अब आज के इस सत्र को आगे बढ़ाते हैं। उद्यमेन ही सिद्ध्यन्ति। यहाँ पर आप सभी के लिए एक हम श्लोक बताना चाह रहे हैं कि उद्यमेन ही सिद्ध्यन्ति। यह नीति श्लोक है, सुभाषितानि में इसका वर्णन है। उद्यमेन ही सिद्ध्यन्ति कार्याणि न मनोरथैः। तो जो लोग ये सोच लेते हैं कि हमारे सोचने से ही सब कुछ हो जाएगा, तो ऐसा नहीं है। उसके लिए प्रत्येक मनुष्य को उद्यम करना ही पड़ता है, प्रयास करना ही पड़ता है। तो आज के इस सत्र में आप सभी के लिए एक सीख देना चाह रहे हैं, हम सीख दे के जा रहे हैं कि उद्यमेन ही सिद्ध्यन्ति, उद्यम करने से ही सिद्ध होता है। क्या? कार्याणि न मनोरथैः, जितने भी कार्य हैं सभी कार्य उद्यम से ही सिद्ध होते हैं, न मनोरथैः है। मन से सिद्ध नहीं होते हैं कि मन की इच्छा से सिद्ध अगर होते तो प्रत्येक मनुष्य जो इच्छा करता वह उसको प्राप्त हो जाता, किंतु ऐसा नहीं है। वह उद्यम करने से, प्रयास करने से ही उसको वह चीज प्राप्त होती है। तो उद्यमेन ही सिद्ध्यन्ति कार्याणि न मनोरथैः। इसके लिए उदाहरण दिया गया है कि न तो सुप्तस्य सिंहस्य, न तो सुप्तस्य सिंहस्य प्रविशन्ति मुखे मृगाः, प्रविशन्ति मुखे मृगाः। किस प्रकार से उद्यम से कार्य सिद्ध होते हैं उसके लिए यहाँ एक उदाहरण दे रहे हैं कि उद्यम से ही सभी कार्य सिद्ध होते हैं, मनोरथ करने से सिद्ध नहीं होते हैं। यह आप कैसे कह सकते हैं? ऐसे कह सकते हैं कि न तो सुप्तस्य सिंहस्य, कभी भी सोते हुए सिंह के मुख में, न तो सुप्तस्य सिंहस्य प्रविशन्ति मुखे मृगाः, कभी भी सोते हुए सिंह के मुख में हिरणों ने प्रवेश नहीं किया है। सिंह को उद्यम करना ही पड़ता है, तब जाके वह अपने पेट पालन के लिए शिकार प्राप्त कर पाता है। न तो सुप्तस्य सिंहस्य प्रविशन्ति मुखे मृगा, जिस प्रकार सोते हुए सिंह के मुख में अपने आप हिरणों का प्रवेश नहीं होता है, उसको भी उसके लिए उद्यम करना पड़ता है। उसी प्रकार से आपको भी अपनी अध्ययन को उच्च बनाने के लिए, अध्ययन को एक नया आयाम, नए स्तर तक पहुंचाने के लिए उद्यम और कठिन प्रयास करना ही होगा। तो उद्यमेन ही सिद्ध्यन्ति कार्याणि न मनोरथैः न तो सुप्तस्य सिंहस्य प्रविशन्ति मुखे मृगाः। इसी बात को कहा गया है कि ए, सफल वही हुआ है जिसने प्रयास किया है, उन्मेष किया है। सोते हुए सिंहों के मुख में हिरणों ने आखिर कब प्रवेश किया है। तो ऐसा नहीं है कि कोई भी कार्य आप सोच लेंगे और हो जाएगा, उसके लिए आपको प्रयास करना ही पड़ेगा। कृते प्रयत्नम किम न लभेता, प्रयास करने से ऐसा क्या है जो संभव नहीं हो सकता। तो इसलिए आपका प्रयास और आपकी लगन, आपकी मेहनत ही बहुत महत्वपूर्ण है सभी पाठ्यक्रम की तैयारी के लिए। तो इस प्रकार से जो हमारा CUET Study Capital ने विजय रथ, विजय रथ नाम से कोर्स लॉन्च किया है, इस विजय रथ के अंतर्गत सीयूईटी पीजी के सभी विषयों की तैयारी कराई जा रही है। तो आप सभी लोग अलग-अलग विषयों के लिए जुड़ सकते हैं और उसके अंतर्गत एमए संस्कृत से जुड़ने के लिए आप सभी लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और ऐप को डाउनलोड करके आप उसमें जब आप जुड़ेंगे तो आपको वहाँ पर ऐप डाउनलोड करने के बाद कोर्स लेने का जो सारा प्रोसेस है वह टीम स्टडी कैपिटल के द्वारा बता दिया जाएगा। और इसके अंतर्गत क्या-क्या होने वाला है, तो part A and part B both full syllabus आपको मिलने वाला है, जिसमें लाइव क्लासेस, आप सभी की तैयारी के लिए लाइव क्लासेस अवेलेबल रहेंगी एंड स्टडी मटेरियल और स्टडी मटेरियल भी आपको प्राप्त, प्राप्त कराया जाएगा। डाउट सेशन, डाउट सेशन यानी कि अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप क्लास के अदर टाइम में भी आप उसके लिए पूछ सकते हैं और वो आपको सॉल्व कराया जाएगा। पी वाई क्यूज यानी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर, अगले जो गत वर्ष के प्रश्न पत्र हैं उनको भी हल कराया जाएगा। विद डीप एनालिसिस यानी कि गहन विश्लेषण के साथ आपको वह हल कराए जाएंगे। वीकली टेस्ट सीरीज, साप्ताहिक, अ, प्रश्नोत्तरी यानी हर सप्ताह इसका आपका टेस्ट होगा, जिससे एक सप्ताह में ही आप समझ जाएंगे कि आपने अपने, अ, प्रयास को और कितना आगे बढ़ाया है। Special guidance with top mentors यानी कि स्पेशल गाइडेंस यानी एक विशेष गाइडेंस यानी कि एक विशेष तरीके से आपको गाइड करना, और विद टॉप मेंटर्स यानी एक उच्च शिक्षकों द्वारा आपको, अ, एक सफल रणनीति से आपको तैयारी कराई जाएगी। Seminar with our CEO and team, जो अपने विपुल सर हैं वो सीईओ हैं, तो उनके साथ आपका सेमिनार यानी जो भी डाउट सेशन है और जो भी आप उनसे बात करना चाहते हैं वो भी आपको कर सकते हैं CEO and team and study capital के टीम के लिए।
अब इस बैच की, इस कोर्स की फीस की बात कर लें तो इसकी जो पहले फीस थी वह रखी गई थी तीन हज़ार नौ सौ निन्यानवे, लेकिन जब आप हमारे कूपन कोड को यूज करेंगे टीम की तरफ से वो आपको प्रोवाइड करा दिया जाएगा, तो आपकी जो फीस होगी वह होगी मात्र दो हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। तो इस प्रकार से आप एमए संस्कृत की तैयारी को उच्च स्तर तक ले जाने के लिए और अपने विश्वविद्यालय में यूजी एंड पीजी, मुख्य तौर से पीजी में जो आपका सपना है कि आपकी जो डिग्री हो वह किसी एक उच्च विश्वविद्यालय की हो, चाहे वह जेएनयू हो या बीएचयू हो या एयू हो या डीयू हो, उन सभी विश्वविद्यालयों में आपका जो पढ़ने का सपना है उसको हम साकार बनाने का पूरा प्रयास करेंगे। तो मैं आचार्य मानस माधव आप सभी के साथ एमए संस्कृत की तैयारी के लिए जुड़ा रहूंगा और आप सभी लोग इसको आगे बढ़ाने के लिए हमारे CUET PG MA Sanskrit के बैच से जुड़ सकते हैं। और आप सभी को इसी के साथ आज के सेशन को हम यहीं तक विराम देते हैं और आप सभी को आपके इस अध्ययन के लिए अनंत शुभकामनाएं। आप सभी लोग पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। सभी लोगों को नमः संस्कृताय। सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामयाः, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःख भाग भवेत्। नमः संस्कृताय।